लग चुकी तलब मंजिल की खुद को आग में झोंक देंगे, ठोकरें कहती है मारा जाएगा, हौसले कहते हैं देखा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल RPSC ADDA पर। और गाइज आज फिर से एक और सेशन लेकर आ चुके हैं हम, जो कि फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स के लिए होने वाला है। विद्यार्थियों के मन में हमेशा ये प्रश्न आता है कि सर हमारा जो पेपर है वो तो हमें पता है, आपने बता भी दिया है कि फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर होता है, किसमें कितना हो आ, नंबर जो है वो हमें लाने होते हैं। पर हम सब जानते हैं कि फर्स्ट ग्रेड का जो पेपर होता है, जो एग्जाम होता है, उसमें तीन स्तर के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। विशेष रूप से मैं यहाँ पे विषय की बात कर रहा हूँ, सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ, है ना। एक आपके सीनियर सेकेंडरी लेवल का आ, कुछ पोर्शन रहता है, उसमें आपका अकाउंटेंसी, बिजनेस और इकोनॉमिक्स तीनों ही सब्जेक्ट आपको देखने को मिलते हैं। ओके, मतलब ट्वेल्थ लेवल का, उसमें इलेवेंथ ट्वेल्थ की जो अकाउंटेंसी है, इकोनॉमिक्स और बिजनेस है, वहां से क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट जो लेवल होता है आपका, वो स्नातक लेवल होता है, जिसे ग्रेजुएशन लेवल कहा जाता है। कुछ प्रश्न वहां से भी पूछे जाते हैं, क्योंकि बात ग्रेजुएशन की हो रही है तो ग्रेजुएशन में कुछ नए नए सब्जेक्ट और आते हैं जो आपको पढ़ने को मिलते हैं, जैसे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट आ जाता है, जैसे कि कॉस्ट अकाउंटिंग आ जाता है, जैसे कि ऑडिट आ जाता है, कंपनी लॉ आ जाता है, ह्यूमन रिसोर्स आ जाता है। ये सारे वो टॉपिक और एड ऑन हो जाते हैं जो कि आप पढ़ते हैं ग्रेजुएशन लेवल पे। और तीसरा जो लेवल होता है वो होता है पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल। अगर आपने एमकॉम किया है तो फिर एमकॉम से जो है वो जो जो सब्जेक्ट वहां पे आप पढ़ते हैं, जैसे स्टैटिस्टिक्स में एडवांस स्टैटिस्टिक्स आती है तो वहां पे फिर आपको प्रोबेबिलिटी पढ़नी पड़ती है। बैंकिंग में पूरा बैंकिंग वाला जो पोर्शन है, मॉनेटरी पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी, वो सब चीजें आ जाती है। तो आइए एक एक करके हम सभी के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। अगर आप फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स की तैयारी कर रहे हैं तो फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स के लिए जितने भी स्टूडेंट हैं जो तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए हमने एक व्हाट्सएप चैट कम्युनिटी बना दी है जिसमें ओपन चैट चलते हैं। अगर आप में से कोई भी विद्यार्थी तैयारी कर रहा है फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स की तो इस वो व्हाट्सएप चैट कम्युनिटी को जरूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपके जितने भी डाउट्स हैं, आपकी एलिजिबिलिटी, आपका प्रीवियस ईयर पेपर, सभी के बारे में समय समय पर इंफॉर्मेशन, जानकारी मिलती रहती है, ताकि कोई समस्या नहीं आएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हमारे सब्जेक्ट एक्सपर्ट भी वहां पे रहते हैं, उनसे आप चाहें तो डाउट भी पूछ सकते हैं। अब आइए बात करते हैं फर्स्ट ग्रेड का जो लेवल है। जैसा मैं आपको बता रहा था कि तीन लेवल से आपके एग्जाम में जो है वो क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहला जो लेवल आपका रहता है वो सीनियर सेकेंडरी लेवल रहता है, सेकंड आपका जो लेवल रहता है वो ग्रेजुएशन रहता है, और थर्ड आपका जो स्तर रहता है वो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन रहता है। ये तीन स्तर पर एग्जाम होते हैं। अब बात आती है कि सर किसका कितना वेटेज है ये भी बता दो।
क्या सीनियर सेकेंडरी का वेटेज ज्यादा है या ग्रेजुएशन का है या पोस्ट ग्रेजुएशन का है? तो मैं आपको बता दूं कि ये जो यहां पे मैंने लिखा हुआ है ना, ये केवल एक टेंटेटिव सिस्टम जो है वो हमें दे रखा था, लेकिन इस बार जब हमने 2021 में पेपर देखा तो बहुत ज्यादा परिवर्तन जो है वो देखने को मिले। दो 2022 वाला पेपर था उसकी बात कर रहा हूं मैं। तो आप देखिएगा सामान्य रूप से सिस्टम ये है और विद्यार्थी इसी के हिसाब से तैयारी करता है कि सेकेंडरी लेवल पे 55 क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का है हमारे पेपर पैटर्न के हिसाब से, तो 110 नंबर का जो वेटेज है आपका वो सीनियर सेकेंडरी का होगा। ऐसे ही ग्रेजुएशन लेवल पे भी 55 यहाँ पे क्वेश्चंस आएंगे और 110 नंबर का यहाँ पे भी वेटेज होगा और 10 नंबर का जो है वो आपका पीजी का वेटेज होगा। लेकिन पिछले एग्जाम में आरपीएससी ने ये साफ-साफ बता दिया है कि भैया आप ये सोच रहे हैं कि पोस्ट ग्रेजुएशन में है ना, पोस्ट ग्रेजुएशन का जो वेटेज है वो यहाँ 10 नंबर का है, तो आप गलत सोच रहे हैं, 10 नंबर का क्वेश्चन यहां से नहीं आएगा, ज्यादा भी आने की पॉसिबिलिटी है। पिछली बार जब एग्जाम हुआ था तो यहां से क्वेश्चन ज्यादा आए थे और डेफिनेटली यहां से ज्यादा आए थे तो ऊपर वाला जो पोर्शन है उसका वेटेज ऑटोमेटिकली कम हो गया था। तो सर क्या आज ये सिस्टम चलने वाला है? आज ये सिस्टम मुझे लगता है नहीं चलने वाला है। ये कहीं ना कहीं जो वेटेज है ये एक्यूरेट आप नहीं कह सकते, लेकिन यस आप कह सकते हैं कि सीनियर सेकेंडरी ग्रेजुएशन लेवल से क्वेश्चन तो सबसे ज्यादा पूछे जाएंगे, लेकिन इसका वेटेज मुझे लगता है 10 नहीं है, ज्यादा वेटेज है, है ना। तो इसे अब बिल्कुल भी इग्नोर मत करना। पहले जब हम 2013 में 2015 की वैकेंसी में पढ़ाते थे तो बहुत सारे स्टूडेंट इस वाले पोर्शन को छोड़ देते थे, वो पढ़ के नहीं जाते थे। वो करना ठीक कहीं एक स्तर पर सही भी है क्योंकि वेटेज बहुत कम था और ये फिक्स क्राइटेरिया यही था। लेकिन पिछले परीक्षा के बाद हमें यह समझ में आ गया है कि कहीं से कुछ भी हो सकता है। इकोनॉमिक्स में अगर आप देखते हो तो फॉरेन ट्रेड आपको एक टॉपिक दे रखा है, फॉरेन ट्रेड से रिसेंट फॉरेन ट्रेड के डेटा पूछे जाते हैं, इंपोर्ट के, एक्सपोर्ट के, एफडीआई के, वहां तक चीजें समझ में आती है। लेकिन फॉरेन ट्रेड की जो अलग-अलग पॉलिसीज होती है, जो प्रिंसिपल होते हैं, है ना, हेक्शर ओहलिन प्रिंसिपल आपने सुना होगा, ये यहां से भी क्वेश्चंस पूछ लिए गए, जबकि नॉर्मली फॉरेन ट्रेड में वो जो प्रिंसिपल हैं, जो सिद्धांत हैं विदेशी व्यापार के, वहां से प्रश्न नहीं पूछे जाते। बट वो दे दिया है तो इस बात का इंडिकेशन है कि भैया आपको फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स में बहुत डेप्थ में जाके पढ़ना है अगर सिलेक्शन लेना है तो। आप कुछ भी छोड़ के नहीं जा सकते या वो गलती नहीं कर सकते जो गलती जो है वो पिछले स्टूडेंट ने करी थी। गलतियों से सीख तो लेनी ही पड़ेगी। तो सीख यही है कि हर टॉपिक को बहुत ज्यादा डेप्थ लेवल पे लेके जाओ। जूनियर अकाउंटेंट में आपने देखा है कि स्टूडेंट्स को पेपर बहुत ज्यादा टफ लगा, उसका रीजन ये था कि उन्होंने कहीं ना कहीं 2016 का जो जूनियर अकाउंटेंट का पेपर था उसको बेस लिया और उससे, उस एग्जाम से इस बार का पेपर बिल्कुल परे था, बिल्कुल अपोजिट आप कह सकते हैं। पेपर का जो पैटर्न था वो भी बिल्कुल बदल दिया था। तो इसलिए आरपीएससी क्या करेगी हम कह नहीं सकते, इसलिए अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से लेवल पे रख के जाना है। और कट ऑफ तो मैं आपको बता ही चुका हूं कि 300 प्लस कट ऑफ जाना अपने आप में बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो तैयारी का लेवल बहुत जबरदस्त होना चाहिए, प्रैक्टिस का लेवल बहुत ज्यादा होना चाहिए। किसी भी चीज को हम अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते या इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि क्या होगा हमें नहीं पता है। और एक बहुत बड़ा बदलाव हम सब जानते हैं कि पेपर नंबर टू जो है वो 150 नंबर का है, 150 एक क्वेश्चन दो नंबर का है तो 300 है। लेकिन ये 30 में अभी भी आपका जो है वो एक सस्पेंस बना हुआ है, क्योंकि यहां पे जो 30 है इसमें पहले हम लोग लिखा करते थे एजुकेशन साइकोलॉजी, पेडागॉजी, आईसीटी, ये सब के सब जो है वो यहाँ पे हम लिखा करते थे। लेकिन यहाँ पे साइकोलॉजी को शिफ्ट कर दिया है पेपर वन में, तो ये जो 30 है इसका अभी तक कोई क्लियर इंस्ट्रक्शन नहीं है कि यहाँ 30 में क्या आएगा, क्या सब्जेक्ट का पोर्शन बढ़ जाएगा या आईसीटी और ये वाला पोर्शन जो है वो ऑलरेडी यहाँ पर रहने वाला है। तो गाइज यहाँ पे कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन यस ये जो 120 क्वेश्चन है हमें यहाँ का तो बहुत अच्छी तरीके से पता है कि क्या होने वाला है। तो गाइज अपनी तैयारी को आप उसके अकॉर्डिंग सिस्टमैटिक तरीके से कर लीजिए। बाकी आप तैयारी करना चाहते हैं किसी ऐसे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म के साथ में जिनके पास में एक सर्वश्रेष्ठ अनुभवी एक्सपीरियंस फैकल्टी टीम है, जिन्होंने आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड की पिछली परीक्षा हो जिसमें ये रिजल्ट दिए हैं, मध्य प्रदेश की फर्स्ट ग्रेड कॉमर्स की वैकेंसी है जिसमें फर्स्ट सेकंड रैंक के साथ में टॉप टेन में से छह रैंक दिए हैं, या उत्तराखंड की असिस्टेंट अकाउंटेंट की वैकेंसी है, या मध्य प्रदेश टैक्सेशन असिस्टेंट है, कई वैकेंसी में रिजल्ट हम लोगों ने दे दिए हैं गाइज। तो डेफिनेटली आप हमारे साथ में, हमारी एप्लीकेशन के साथ में अपनी तैयारी को करना स्टार्ट कर सकते हैं। प्राइस बहुत मिनिमम रख रखी है हम लोगों ने, जो प्राइस है वो कितनी है, तो आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड की जो प्राइस है वो मात्र टू फोर डबल नाइन है। तो टू फोर डबल नाइन में कंप्लीट कंटेंट आपको मिल जाएगा। क्वालिटी वही मेंटेन करी है जो क्वालिटी एक्चुअल में मेंटेन की जा रही है। जो कोर्स आपको मिल रहे हैं पांच हजार में, सात हजार में, दस हजार में, मैं दावे से कहता हूं एक बार आप कोर्स लेके क्वालिटी जो है वो चेक कीजिए, डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा सेटिस्फेक्शन जो है वो मिलने वाला है। जो बैच है वो कंप्लीट बाइलिंगुअल बैच है, हिंदी इंग्लिश में ही आपको पढ़ाया जा रहा है, नोट्स आपको हिंदी इंग्लिश में दिए जा रहे हैं, एमसीक्यूज दे रहे हैं ताकि आप घर बैठे अपनी तैयारी को कर सकें। बाकी हमारे ये जो नंबर है, इन नंबर पे आप कॉल करके कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, हमें मैसेज कर सकते हैं। रेगुलर बेसिस पे अकाउंटेंसी के जो एमसीक्यूज हैं उनको हम लोगों ने हमारे टेलीग्राम पे डालना स्टार्ट कर दिया है। एक दिन हिंदी के, एक दिन इंग्लिश के, इस प्रकार से पोल रेगुलर बेसिस पे हम लोग डाल रहे हैं। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है या ये स्कैनर है, स्कैन करके आज ही जुड़ जाइए हमारे टेलीग्राम चैनल से और अपने सपनों को कर लीजिए पूरा। तो होप सो गाइज ये सेशन आप सभी के लिए बहुत अच्छा इफेक्टिव रहा होगा। शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ में जो इस बार RPSC 1st Grade Commerce का सपना जो है वो देख रहे हैं और उसे पूरा करने के लिए अभी से ही मेहनत करने को तैयार है। ओके गाइज, तो थैंक यू सो मच आप सभी का मेरे साथ बने रहने के लिए, बने रहिए। थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।